नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही पसंदीदा यूट्यूब चैनल Dharmendraacademy में। जी हाँ मित्रों, कल जो शाम की हमारी संडे लाइव क्लासेस चलती है आठ पंद्रह पर, वो नहीं हो पाई थी, आठ पंद्रह पर भी नहीं हो पाई थी, नेटवर्क इशू के कारण फिर नौ पंद्रह पर क्लास को आरंभ किया गया, फिर भी नहीं हो पाई थी मित्रों, उसके लिए क्षमा चाहता हूँ। और आप सभी की ढेर सारी कमेंट्स हो रही थी कि सर बैक पेपर क्या अपडेट है, क्या न्यूज़ है मित्रों, तो इसलिए मैं इस वीडियो को लेकर आया हूँ। यह वीडियो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट होने वाली है मित्रों। यदि आप हमारे चैनल पर न्यू विजिटर हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए और चैनल को subscribe करने के पश्चात में जो पास में बेल आइकन है उसको प्रेस कर लीजिए, ताकि आपके समय से लेटेस्ट वीडियो और हमारी जो एग्जाम्स के लिए आपके लिए d_el_ed की जो लाइव सेशन चल रहा है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा मित्रों। तो जैसा कि आप थंबनेल पर देख पा रहे हैं कि d_el_ed बैक पेपर के लिए लेटेस्ट न्यूज मैं लेकर आया हूं। क्या कुछ लेटेस्ट न्यूज है मित्रों। और d_el_ed बैक प्रशिक्षुओं द्वारा शिक्षा मंत्री आवास यानी उनके निवास पर घेराव कब रखा गया है इनका, और एक और बार प्रयास किया जा रहा है इनको अपने जो समस्या उससे अवगत कराने के, बस शांतिपूर्ण से पूर्व शांतिपूर्ण इसका आयोजन किया जाएगा। और वहीं पर आपकी बैक पेपर बैक पेपर विद्यार्थियों के द्वारा जो कोर्ट में याचिका दायर दायर की गई है, जो विसंगतियों के कारण होने के कारण यानी हमें प्रमोट नहीं किया जा रहा है और जो पास आउट है उनको प्रमोट किया जा रहा है, उसके संबंध में उसकी क्या कुछ अपडेट रही है मित्रों। और वहीं पर जो सबसे बड़ा इशू बन चुका है मित्रों, d_el_ed 2018 बैच, d_el_ed 2018 बैच इस बार दोहरी नीति का, शासन की दोहरी नीति का शिकार होता जा रहा है, ठीक है। यही 2018 बैच एक साथ रहा करता था, सभी संगठन एक साथ थे सभी, लेकिन अब यह अपने अपने अलग अलग गुटों में बंट चुका है, ठीक है। कुछ विद्यार्थी बैक प्रशिक्षुओं के गुट में हैं और कुछ पास आउट, ठीक है। तो बैक प्रशिक्षुओं के द्वारा कोर्ट में याचिका दायर कर दी गई है। वहीं पर पास आउट विद्यार्थियों के द्वारा, पास आउट विद्यार्थियों के द्वारा जिसे हम फ्रेश पास विद्यार्थी की संज्ञा दी गई है और बैक प्रशिक्षुओं की संज्ञा दोनों गुटों को दी गई है, ठीक है। तो जो फ्रेश पास आउट विद्यार्थी हैं वह फिर पुनः से कैविएट दाखिल करने के विचार में मित्रों। कैविएट क्या होती है? कैविएट का मतलब ये होता है कि जब आपके द्वारा कोई भी याचिका दायर की गई तो कैविएट दाखिल करने वाले का भी पक्ष सुना जाता है। तो मित्रों इसलिए इसमें संपूर्ण चर्चा रहेगी मित्रों। तो चलिए वीडियो को आरंभ करते हैं और शुरू से लेकर के लास्ट तक आप इसमें बने रहिए। यह वीडियो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए न्यूज़फुल होने की मित्रों। तो चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हमारा new channel math reasoning Guru, new channel math reasoning Guru आरंभ हो चुका है, जिस पर मैथ्स और रीजनिंग के लिए स्पेशल टेस्ट सीरीज आरंभ कर दी गई है मित्रों। तो आप इस चैनल के लिंक में जाइए, जहां से आप जाकर के मैथ रीजनिंग गुरु को भी subscribe कीजिए और इस चैनल के लिंक को भी ज़्यादा से ज़्यादा जो भी आप विभिन्न कंपटीशन की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, रेलवे, एनटीपीसी, ग्रुप डी आदि की तैयारी कर रहे हैं, उनको भी इस चैनल के लिंक को अपने छोटे बड़े भाई बंधु मित्रों मित्र जो भी तैयारी कर रहे हैं उन सभी को इसको शेयर कीजिए, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा मित्रों। जितना प्यार और सपोर्ट आपके द्वारा इस चैनल को दिया गया है उसी तरह इस न्यू साइट चैनल, हमारे second channel math reasoning Guru को भी इतनी ही सपोर्ट दीजिए मित्रों। तो चलिए प्रारंभ करते हैं वीडियो। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि भिन्न भिन्न मंडलों के प्रशिक्षुओं के द्वारा जो बैक पेपर में जो विसंगति है, आधे विद्यार्थियों को प्रमोट किया जा रहा है अठारह बैच के लिए, ठीक है, और आधे विद्यार्थियों लगभग एक लाख जो बैक प्रशिक्षु हैं उनके द्वारा इस विसंगति का जो शिकार हो रहा है, दोहरी नीति का जो शिकार हो रहा है, उन सभी के द्वारा पुनः से एक बार से जनप्रतिनिधियों, कलेक्टर आदि को एक बार से अपने इस विसंगति के बारे में अवगत कराया है और ज्ञापन अभियान इनके द्वारा भिन्न भिन्न जिलों में दिया गया है मित्रों। कहाँ कहाँ पर दिया गया है ये सभी आप लोग देख पा रहे हैं कि विभिन्न प्रशिक्षुओं के द्वारा, हाँ, ये विसंगति को, प्रोन्नत विसंगति को लेकर के ये इनके द्वारा दिया गया है मित्रों। तो यहाँ पर भी आप सभी देख रहे हैं, सभी के द्वारा अपनी अपनी विसंगतियों को लेकर के हमें क्यों नहीं प्रमोट किया जा रहा है, सभी के लिए नीति समान होनी चाहिए, इस वजह से इनके द्वारा पुनः से एक बार से पुनः से फिर से ज्ञापन अभियान दिया गया है मित्रों। प्रत्येक मंडल विद्यार्थियों के द्वारा, प्रशिक्षुओं के द्वारा प्रत्येक स्तर पर, ठीक है, सभी प्रशिक्षुओं के द्वारा यह जो ज्ञापन अभियान है वो इसको पूर्ण किया गया है और प्रत्येक जिले पर यह दिया जा रहा है सभी प्रशिक्षुओं के द्वारा मित्रों। वहीं पर जो शिक्षा मंत्री का घेराव का जो कार्यक्रम रखा गया है, तो सभी प्रशिक्षुओं के द्वारा जो बैक प्रशिक्षु हैं उन सभी के द्वारा डेट ऑफ पीसफुल रिक्वेस्ट, ठीक है, जिसे आप सभी लोग देख पा रहे हैं, ठीक है, लेटेस्ट अपडेट है, date of peaceful request in छः अक्टूबर, छः अक्टूबर को इनके द्वारा शांतिपूर्वक शांतिपूर्वक सुबह ग्यारह बजे से जगह शिक्षा मंत्री निवास, यानी शिक्षा मंत्री के निवास पर, आवास पर अपनी शांतिपूर्वक से अपनी पुनः रिक्वेस्ट की जाएगी, प्रार्थना की जाएगी कि हमारे साथ इस तरह विसंगति ना की जाए, क्योंकि यदि यह विसंगति होती है तो हमें लगभग हमारा जो सेमेस्टर है वो पूरी तरह से हम जो है एक साल बैक चले जाएंगे और आगामी जो शिक्षक भर्ती आती है उसमें बिल्कुल से प्रतिभाग नहीं कर पाएंगे। इसी को लेकर के मैंने आपको बताया था मित्रों कि यदि आप सभी जो पास आउट प्रशिक्षु हैं, पास आउट प्रशिक्षु हैं, तो आप सभी को भी बैक प्रशिक्षुओं के सपोर्ट करना होगा, क्योंकि यदि आप इनकी सपोर्ट नहीं करते हैं तो मामला कोर्ट तक जाएगा और कोर्ट पर जाने के पश्चात सबसे पहले इनकी पहली प्रायोरिटी होगी कि जो आपकी डेट शीट जारी हुई है, यानी आपकी परीक्षा तिथि जो जारी हुई है उस पर सबसे पहले स्टे लेना सबसे पहली प्रायोरिटी होगी, ठीक है। पहले ही सुनवाई से ये इनकी सबसे बड़ी स्टे होगी कि इस, इस पर स्टे लेना, ठीक है। और उसके पश्चात जैसे ये कोर्ट में मैटर चलता है तो मैटर आप सभी लोग जानते हैं कोर्ट के शरण में कोर्ट का फैसला कितना शीघ्र आता है, कितना लेट आता है। यदि यही प्रकरण यदि चलता रहा तो 2018 बैच, 2018 बैच, ठीक है, आपस में ही लड़ता रहेगा, ठीक है। इस दोहरी नीति के कारण बैक प्रशिक्षु और पास आउट प्रशिक्षु आपस में लड़ते रहेंगे और जो भी आगामी भर्ती आएगी उससे इनका जो इनके जो कदम है वो दूर दूर तक प्रतिदिन चलते चलेंगे कोर्ट के माध्यम से मित्रों। तो इसीलिए मैंने आपसे कहा था कि आप सभी प्रशिक्षु फिर पुनः से एक साथ होना होगा, ठीक है, पुनः से एक साथ होगा होना होगा, सभी की बातों को एक बार पुनः से रखना होगा, ठीक है। तो आप सभी एक बार प्रयास करेंगे मित्रों। जी हाँ मित्रों, तो सभी मित्र बंधुओं को यह बताया गया है कि क्या कुछ करना है। आप सभी कोरोना के संक्रमण के कारण सभी चीज़ें अपने ध्यान में रखेंगे, अपनी सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए ये पीसफुल रिक्वेस्ट की जाएगी मित्रों। तृतीय सेमेस्टर की जो चत विसंगति है प्रमोट को लेकर के उसके संबंध में पुनः एक बार पुनः शिक्षा मंत्री जी के आवास पर, निवास पर ये किया जाएगा। तो यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंट्स यानी आपके द्वारा किस किस को, जनप्रतिनिधि को, कलेक्ट्रेट को आदि को क्या कुछ दिया गया है, और जो भी जो भी हाँ जो भी शिक्षिकाएँ हैं भविष्य की वह साथ आएंगी तो अपने, जैसा कहा गया है कि अपने किसी परिवारिक सदस्य को साथ आए, ठीक है मित्रों। तो यह आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, एक बार पुनः से प्रयास किया जा रहा है और प्रयास हमेशा करते रहना चाहिए मित्रों, क्योंकि पॉजिटिविटी ही आपके लिए सफलता की श्रेणी बनती है। वहीं पर बात कर लेते हैं जो सबसे बड़ा मुद्दा बना हुआ है बैक पेपर कोर्ट याचिका का। बैक पेपर कोर्ट याचिका का मित्रों, कोर्ट याचिका दायर हो चुकी है, जैसा कि मैंने आपको दो से तीन दिन पहले ही बताया था, लेकिन अभी वह लिस्टेड नहीं हो पाई है। अपडेट आज शाम तक, आज शाम तक वह अपडेट हो सकती है मित्रों, ऐसी प्रबल संभावना है कि आज शाम तक वह अपडेट हो जाएगी। और जैसे ही अपडेट होती है तो क्या नंबर है लिस्ट याचिका नंबर और कब तक उसकी सुनवाई होगी आदि पर इसमें आपको अपडेट दे दी जाएगी मित्रों। तो बैक पेपर कोर्ट याचिका जो है वह है आज शाम तक अपडेट हो सकती है। और वहीं पर मित्रों जो पास आउट विद्यार्थी हैं, ठीक है, पास आउट जो विद्यार्थी हैं d_el_ed 18 बैच के ही इस दोहरी नीति का सभी शिकार होते जा रहे हैं। पास आउट विद्यार्थियों के द्वारा कैविएट दाखिल करने के संबंध में विचार किया जा रहा है। ये भी लोग शीघ्रता से कैविएट दाखिल करेंगे मित्रों, क्योंकि इनका भी पक्ष सुना जाएगा। कैविएट का मतलब होता है कि यदि किसी के द्वारा याचिका दायर की गई है तो जो कैविएट दायर करने वाला पक्ष जो होता है उसकी बातों को भी सुना जाता है मित्रों, ठीक है। तो इनके द्वारा भी यानी जो भी फैसला आएगा उससे पहले इनकी बातों को इनके माननीय जज महोदय के द्वारा कोर्ट में सुना जाएगा और उन पर भी विचार किया जाएगा मित्रों। तो ये थी आप सभी के लिए बेहद इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण न्यूज़ मित्रों। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रही होगी और पसंद आई होगी मित्रों। वीडियो पसंद आए तो मोर देन लाइक और शेयर करेंगे मित्रों। अभी तक आपने हमारे परिवार को चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के पश्चात में बेल आइकन दबा लीजिए, क्योंकि जब भी हमारी जो लेटेस्ट तैयारी चल रही है आपकी सेमेस्टर के लिए उसका लाइव सेशन का अपडेट नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। एक बार पुनः बता दूं कि आप सभी पुनः 2018 बैच दो गुटों में कई गुट बन चुके हैं, प्रत्येक गुट अलग-अलग बन चुके हैं, लगभग कई सौ से अधिक या सौ हम कहें तो ये आपके ग्रुप बन चुके हैं मित्रों, ठीक है। तो आपका एक ही बस ग्रुप होना चाहिए 2018 बैच, आप सभी एक साथ पुणे से आएँ, ठीक है, पुणे से आएंगे, ठीक है। तो ये जो विसंगति है वो संभवतः पूर्ण हो सकती है मित्रों, क्योंकि यह मामला यदि कोर्ट में लंबा खींचता है तो पूरा 2018 बैच कंप्लीट 18 बैच इसका हर्जाना भुगतेगा मित्रों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार मित्रों, धन्यवाद।